एक छोटा सा प्रश्न मैं यहाँ और साफ कर दूं, जो कि हजारों व्यक्तियों का प्रश्न है, मेरे पास बहुत बार आ चुका है, लेकिन आज मैं उसे क्लियर कर रहा हूं। वो कहते हैं बाबा ये जो बाहर निष्कासित होता है गर्दा, इसको बस देखते रहना है? नहीं, ये समझ लो, थोड़ी सी बारीक बात है। जब मैं कहता हूं तुम्हें, तुमने कुछ नहीं करना है, you are not to interfere, तुमने साक्षी भी नहीं बनना है, तुमने देखना भी नहीं है इस गर्दो गुबार की तरफ। तो फिर तुम कहोगे बाबा हमें पता क्या लगेगा क्या निकल गया? पता लगेगा। कैसे? क्योंकि तुम स्वभाव से साक्षी हो। प्रणाम गुरुजी, आपकी video मेरी मम्मी डेली देखते हैं। आपने क्रिया योग और उसके बाद में ध्यान यानी झिंगुर की आवाज़ को सुनना यह बताया है। मम्मी और मैं रोज क्रिया योग करते हैं, ध्यान भी करते हैं, लेकिन एक मुश्किलात खड़ी हो जाती है। जैसे ही मैं ध्यान में बैठती हूँ तो विचारों का एक तूफान मेरे मन में उफन पड़ता है। जब विचारों का ये तूफान ही उमड़ता रहेगा तो हम ध्यान में कैसे जा पाएंगे? मार्गदर्शन करने की कृपा करें। मैं एक स्टूडेंट हूँ।
हमारे जमाने में गलियाँ कच्ची हुआ करती थी और हम उन कच्ची गलियों में खेला करते थे। ये सड़कें बाद में बननी शुरू हुई और आज तो इंटरलॉकिंग लगनी शुरू हो गई। तो जब सफाई कर्मचारी, सफाई सेवक सुबह आता और वह झाड़ू फेरता तो धूल उठती, बड़ी भारी धूल उठती और हम उस धूल में खेलते, आनंद लेते। माँ रोकती कि इसे सफाई कर्मचारी को सफाई कर लेने दो, ये धूल कण तुम्हारे श्वास में चले जाएंगे, तुम्हें नुकसान करेंगे। तुमने देखा जब तुम फर्श को साफ करते हो धूल उठता है। गली में तो बहुत ज्यादा उठता था, आज कच्ची गलियां रही नहीं, लेकिन फर्श को साफ करते हो, पहले ब्रूम झाड़ू फेरते हो, धूल उठता है। लेकिन एक तरफ धूल उठता है और दूसरी तरफ फर्श साफ होता है। मेरी इस बात को गौर कर लेना। एक तरफ धूल उठता है और दूसरी तरफ वो फर्श साफ होता है जिसके ऊपर झाड़ू फेरा गया। बस ऐसे ही क्रिया योग है। क्रिया योग उस झाड़ू के समान है जो आपके अचेतन मन में जमी हुई धूल को उखाड़ फेंकता है। और जन्मों जन्मों से हमने धूल ही इकट्ठा किया है। वो धूल है काहे? हमारे भीतर धूल है विचारों की। विचार कौन से? अच्छे बुरे, स्मृतियां, आकांक्षाएं, वासनाएं, भावनाएं, इन सभी चीजों की धूल।
एक छोटी सी उदाहरण तुम्हें देता हूँ। तुम फर्ज करो तुम किसी बड़े अफसर के पास खड़े हो और वो अफसर तुमसे बहुत बड़ा अफसर है। ऐसा समझ लो कि चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर के सामने खड़े हो और वह व्यक्ति तुम्हें कुछ अच्छा बुरा बोल देता है। निश्चित रूप से तुम्हें गुस्सा आता है, तुम्हें गुस्सा आता है, लेकिन तुम वो गुस्सा प्रकट नहीं कर पाते। क्या करते हो? दबा लेते हो। हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि गुस्सा बड़ा सियाना है, क्रोध बड़ा सियाना है। क्यों? क्योंकि सदा कमजोर के ऊपर आता है। तुमने कभी अपने से ऊंचे, अपने से ताकतवर व्यक्ति के सामने क्रोध किया? नहीं किया, होता ही। तो गुस्सा बड़ा सियाना है, अपने से कमजोर के ऊपर ही आता है। उसने कोई बुरी बात कह दी, तुम्हारे भीतर प्रतिक्रिया तो आई, लेकिन मजबूर थे, लाचार थे, कुछ कह ना सके, उसकी प्रतिक्रिया व्यक्त ना कर सके। वो उठा हुआ गुबार, धूल तुमने भीतर ही दबा लिया, उसे ही मैं सुप्रेशन करता हूं। कभी समाज के भय से, कभी परिवार के भय से, कभी संसार के भय से, कभी ओहदे के भय से, कभी अन्य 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 कारणों से जो भी प्रवृत्तियां भीतर उठी, आप सभी को कह नहीं पाए। बहुत सी प्रवृत्तियां दबा ली गई। कहीं जा रहे हो आप, अंधेरा है, अंधेरी गली है, रात को कहीं जाना पड़ रहा है अकेले, और कहीं से आवाज आ जाती है भयंकर, वो तुम तो डर जाते हो और जल्दी से तेजी से चाल बदल लेते हो, निकल जाऊँ यहाँ से, पता नहीं क्या है। वो क्या है? मृत्यु का डर है। कोई तुम्हें मारने नहीं आया, लेकिन भय है, जीवन की इच्छा है, जीवेषणा है। ये सभी कुछ तुमने दबा लिया है। चाहा था सम्मान, मिला अपमान, यह दबा लिया, हीन भावना दबा ली। अक्सर स्त्रियों में ये ज्यादा होती है, कारण क्योंकि स्त्रियों को सभी तरफ से सुप्रेशन का सामना करना पड़ता है। स्त्री को अपनी भावनाओं का दमन, अपने विचारों का दमन, अपनी प्रतिक्रियाओं का दमन करना पड़ता है, क्योंकि यह समाज पुरुष प्रधान, पुरुष प्रधान समाज में स्त्री अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाती। व्यक्त तो पुरुष भी नहीं कर पाता, लेकिन परसेंटेज का बड़ा फर्क है। इसलिए आपने देखा होगा, ये करौली सरकार या बागेश्वर धाम, ये शक्ति पुत्र वगैरह वगैरह, इनके धामों में आप क्या पाओगे? स्त्रियों को ज्यादा पाओगे। सिर हिलाती हुई स्त्रियां, चीखती चिल्लाती हुई स्त्रियां, और आप डरोगे इन्हें देखकर, लेकिन आपको पता नहीं समाज के भय से, बल के भय से, पुरुष प्रधान समाज के भय से, समाज की कुरीतियों के भय से स्त्रियों को बहुत कुछ दबाना पड़ता है, दबाना पुरुषों को भी पड़ता है। वह दबी हुई भावनाएँ भीतर जम जाती हैं, जैसे फर्श के ऊपर धूल जम जाए, तुम झाड़ू न फेरो।
धूल के ऊपर धूल जम जाए, धूल के ऊपर धूल जम जाए, ऊपर से कोई पानी का छींटा दे दे, फिर वो क्या बन जाएगा? पपड़ी बन जाएगा। कीचड़ की पपड़ी जम जाती है तुम्हारे फर्शों के ऊपर। फिर जल्दी जल्दी से वह झाड़ू मारने से भी धूल में उड़ेगी नहीं, क्योंकि पपड़ी पपड़ी उड़ा नहीं करते, पपड़ी को तो खुरचना पड़ता है। यह क्रिया योग खुरचती है। ऐसे श्वास तो तुम सारा दिन लेते हो, सारे दिन भर रात श्वास तुम लेते रहते हो, क्योंकि श्वास तो प्राणवायु है। इसके बिना तो आपने कोरोना में हाल देख लिया होगा। बस श्वास नहीं आया तो जीवन नहीं चला, जीवन समाप्त, दी एंड हो गया। ऐसे श्वास तुम 24 घंटे लेते हो, लेकिन ये श्वास लेने की विशेष विधि, लंबा श्वास लो नाक से और लंबा श्वास छोड़ दो मुख से, यकलख्त छोड़ दो, पूरे फेफड़े भर लो, क्योंकि आप सहजता से जो श्वास लेते हो वह करीब 15 या 20% से ज्यादा नहीं होता। और मैं तुम्हें कहता हूं पूरे फेफड़े भर लो, 100% श्वास लो, यह प्राणवायु है, इसकी बड़ी आवश्यकता है। और सच पूछो तो सबसे ज्यादा आवश्यकता इसी की है। यही तो मिला नहीं हमें कोरोना में, जो इतने लाखों लोग मर गए। तो आपके भीतर मृत्यु का भय बहुत बार आता है। पग पग पर यहाँ मृत्यु है और पग पग पर तुम जीने की इच्छा रखते हो। तुम्हारी जीवेषणा तुम्हें डराती है और तुम्हें नए मरने के लिए प्रेरित करती है। और जहां भी तुम्हें खतरा मालूम पड़ता है तुम वहां मृत्यु के भय को दबा लेते हो। सो आप भीतर जब जाओगे, और जाओगे कब? जब आप ध्यान में जाओगे तो मृत्यु से सबसे पहला सामना तुम्हें तुम्हारे ही चित्त से करना पड़ेगा।
जैसे बाहर तुम आँखें खोलते हो तो बाहर जो है आप आँखों से देख लेते हो, लेकिन भीतर आँखें खोल के नहीं जाना है, भीतर तो आँखें बंद कर लो। और जब तुम अपने भीतर उतरोगे तो सबसे पहले मुखातिब किसके होगे? इसी धूल के जो आपने दबा ली थी, कहीं गई नहीं वो। धूल कभी जाती नहीं कहीं भी। धूल जम सकती है लेकिन जाएगी कहीं नहीं। तुम्हारे भीतर तो जन्मों जन्मों से, कई जन्मों से, बहुत जन्मों से, अनेक जन्मों से ये धूल जम गई है। और जमते जमते कभी पानी छिटका गया, कभी फिर धूल जम गई, ये पपड़ी जम गई है, इतनी मोटी पपड़ी की तह क्या अब तुम्हें फर्श नजर ही नहीं आता, फर्श दिखना बंद हो गया है। और यह बड़ी विकराल स्थिति है। अब करें तो क्या करें? तो यह क्रिया योग। पूरा श्वास लो, पूरा श्वास छोड़ो, ज्यादा पेचीदगियों में पड़ने की चेष्टा मत करना। ये अमृत है, भगवान का, भगवान शिव का दिया हुआ अमोघ अस्त्र, उन्हीं की दी हुई ये क्रिया। इसमें मेरा कुछ इन्वेंशन नहीं, शिव की दी हुई ये वरदान रूपी क्रिया। और मैं चाहता हूँ कि सारा विश्व श्वास तो ले ही रहा है, तभी जिंदा, जिंदा है। सारा विश्व जो बारह साल से ऊपर के बच्चे हैं वो सभी क्रिया योग करें, तो आप पाओगे भीतर के विकार छटने शुरू हो गए। अगर बच्चों को आप सिखा दो कि आज बहुत से स्कूलों में मेरे मित्रगण, शिष्यगण बच्चों को सिखा रहे हैं, क्रिया योग करवाते हैं और परिणाम बड़े सुंदर आते हैं। ज्यादा समझदार होने शुरू हो गए बच्चे, चीज को ज्यादा गहराई से समझना शुरू हो गए। और आपसे मैं बेनती करूँगा, करबद्ध बेनती करूँगा कि अपने बच्चों से आपको प्यार बहुत है, सभी को होता है। और अगर आप अपने बच्चों से प्रेम करते हो तो कोई बुरी क्रिया नहीं है। श्वास तो आप सदा ही लेते हो, थोड़े लंबे श्वास ले लो।
लंबे श्वास लेने की आदत डालो। आध घंटा सुबह शाम, एक घंटा क्रिया योग कर लो, हो सके तो ज्यादा भी कर लो। उससे क्या होगा? जन्मों जन्मों की जमी हुई धूल पपड़ी के रूप में वो उखड़ेगी। साधारण झाड़ू फेरने से उखड़ती नहीं। ऐसे तो श्वास तुम लेते ही, ऐसे तो झाड़ू फिरती ही है, लेकिन वो बड़ी उथली उथली झाड़ू है, उससे ज्यादा धूल उठता नहीं। बस कभी थोड़ा सा क्रोध आ गया, थोड़ा सा कुछ लोभ आ गया, कुछ अन्य अन्य वासना जग गई, लेकिन यह सफिशिएंट नहीं। बहुत बहुत जन्मों से इस फर्श के ऊपर बड़ी मोटी तह जम गई है और फर्श दिखना ही बंद हो गया है। इसलिए ही तो तुम्हें अपना आपा नजर नहीं आता। मेरी यही कोशिश है कि ये पपड़ी सारी खुरच दी जाए और तुम पाओगे फर्श के भीतर तुम्हें तुम्हारा चेहरा दिखना शुरू हो गया। फर्श एक दर्पण है, तुम्हारे दर्पण के ऊपर ये धूल जम गई, तुम इसमें अपना अक्स देख नहीं पाते। और जब तुम अक्स नहीं देख पाते तो तुम मारे मारे फिरते हो, पगले पगले से मूर्खता के काम करते फिरते हो। ये पगलाई हुई स्थिति काहे को हो गई? सिर्फ इस पपड़ी के कारण। इसमें सब कुछ समार है, वासनाएं इसमें, कल्पनाएं इसमें, स्मृतियां इसमें, पुराने जन्मों की संस्कार इसमें, सभी प्रकार के, जिन्हें आप काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, दमित, ये जमी हुई तहें आपके भीतर जमी हुई हैं और भय के कारण आप उघाड़ नहीं पाए। सभी ने अपने चेहरे मोहरे तय कर लिए समाज में। मैं शरीफ हूं, और देखो ये तो ठीक कि मैं शरीफ हूं। लोग इसमें भी गर्व उत्पन्न करते हैं, समझते हैं कि मैं बदमाश हूं। हाँ, मैं बड़े से बड़ा बदमाश हूँ, मैं बदमाशों का बदमाश हूँ, इसमें भी गर्व महसूस करते हैं। तो और सभी अपनी आकृतियों को, बनावटी आकृतियों को बचाने में व्यस्त हैं और सारा दिन व्यस्त हैं। बस तुम इन आकृतियों को ही सारी उम्र बचाते रहोगे और बचाते बचाते लोग आखिर में प्राण त्याग देते हैं। ये आदमी की है जीवन का था। तो पूछा बिटिया ने कि जब मैं ध्यान में बैठती हूँ तो गर्दो गुबार विचारों का तूफान की तरह आता है, घेर लेता है, मैं क्या करूं? अगर ऐसा ही कुछ चलता रहा तो हम ध्यान में जाएंगे कैसे? ऐसे ही जाओगे। ये जो धूल उठती है, मैंने बहुत बार कहा, ठीक से समझ में नहीं आया या सुना नहीं गया। ये जो गर्दो गुबार है, ये जो अचेतन से उठ के चेतन में आया है, ये आया किस लिए है, जो मैं आपको समझा दूं। जो धूल आसमान में उड़ जाती है, वह आसमान में ऊपर उड़ जाती है, दूर दूर ऊपर उड़ जाती है और आपका फर्श साफ हो जाता है। यह चेतन में आई क्यों है? बाहर निष्कासित होने के लिए, निकासी होने के लिए। तो ये आएगी तो आपने उस वक्त क्या करना है? घबराना नहीं, बैठ जाना है। और देखिए ये बहुत है, थोड़ी नहीं, तो बड़ा धैर्य रखना पड़ेगा, प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, घबराना मत, जल्दबाजी मत करना कि अभी ये सारा कूड़ा करकट कचरा निकले ही चले जा रहा है, इतना वक्त बीत गया, कितना भी वक्त बीत जाए, लेकिन इस कचरे को साफ करना है। क्रिया योग इससे झाड़ू का काम करेगा, धूल उठेगी, जमी हुई पपड़ी ऊपर उठेगी आसमान में, और वही विचार हैं तुम्हारे। और उन विचारों में किसी एक तरह का विचार नहीं है, मृत्यु का भय भी उसमें है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार सभी प्रवृत्तियों भी उसमें शामिल है जो आपने दबा ली, बाहर से कहीं से नहीं आई, ये आपका ही दबाया हुआ कार्यक्रम है सारा।
किसी भी कारण से दबाई आपने, लेकिन है आपकी दबाई हुई, बाहर से उंडेली हुई कुछ भी नहीं है यहाँ। आपके अचेतन मन में इनकी तह जम गई है और बाबा ने ये अमोघ अस्त्र दिया है आपको, जो आपके मन के दर्पण को साफ कर देगी। फर्श आपका साफ हो जाएगा। वास्तव में आप दर्पण, लेकिन इस जमी हुई कीचड़ के कारण दर्पण में आपका मुख दिखाई नहीं पड़ता। हु आर यू, तुम हो कौन? दर्पण में अपना चेहरा दिखाई पड़ जाता है, लेकिन कीचड़ में कैसे देखोगे अपना चेहरा? नहीं देखेगा। तो क्या करना पड़ेगा? इस कीचड़ को साफ करना पड़ेगा। और यह क्रिया योग कीचड़ को साफ करने की ही विधि है। नीचे से निकलेगा दर्पण। क्रिया योग के बाद दो बातें समझ लेने जैसी। अगर नींद आए तो सो जाना, नींद आए तो सो जाना। मेरे पास रोज प्रश्न आते हैं, बाबा नींद आती है, बहुत नींद आती है। मैं कहता हूँ शुभ है। यह नींद साधारण नींद नहीं है जो आप रात्रि में नींद लेते हो। यह नींद अन्य तरह की नींद है जिसे योग में योग निद्रा कहते हैं। यह ध्यान की नींद है, वह सुषुप्ति की नींद है जो आप रात को लेते हो। जो आप ध्यान में नींद लेते हो, क्रिया योग के बाद जो नींद आती है वह ध्यान की नींद है, वह जागृत नींद है। उससे आप बड़े फ्रेश हो जाओगे। जो क्रिया योग में उठा धूल गर्दो गुबार वह अपने आप से बाहर निष्कासित हो जाएगा, बस तुम सो जाओ। यह नेचुरल प्रोसेस है। उठा हुआ गर्दो गुबार अपने आप बाहर निकल जाएगा, तुम सो जाओ, फिर जगना नहीं। और अगर नींद ना आए तो ध्यान में बैठ जाओ।
तो ध्यान में फिर आपको पता चलेगा कि मन तूफान की तरह आता है। ये सभी वृत्तियां हैं जो मैंने आपको गिनाई, इसमें सभी प्रकार का सम्मिश्रण है वृत्तियों का, कामनाओं का, कल्पनाओं का, विचारों का, स्मृतियों का। जहां जहां आपने दबाया, मन को ठेस पहुंची, सब आपने भीतर दफन कर लिया, कब्रिस्तान बना लिया। आपका अचेतन मन कब्रिस्तान की भांति है, दफन है इसमें सब कुछ। इसको उगाड़ना है, इसके भीतर जो छुपा हुआ है वह तुम्हारे होने का स्वरूप उसको ढांप लेता है बुरी तरह से, और हमने उसको उघाड़ना है ताकि आपको पता चले कि आप हो कौन। बस यही प्रक्रिया है, बड़ी सरल प्रक्रिया है, कोई मुश्किल नहीं। घर में रहते हुए, गृहस्थ में रहते हुए आप इस प्रक्रिया के द्वारा संबोधि को प्राप्त हो सकते हो। संबोधि यानी परम खुशी। संबोधि में कोई परमात्मा का दर्शन नहीं होता, ये बात समझ लेना, मैंने बहुत बार कहा है। परमात्मा कोई लाखों हाथों वाला आदमी नहीं, परमात्मा परम खुशी का नाम है, परमात्मा परम मस्ती का नाम है। मस्ती में नाचने का नाम है परमात्मा, मस्ती में गाने का नाम है परमात्मा, खुशी में झूमने का, नृत्य करने का नाम है परमात्मा। तुम्हारे मार्गदर्शकों ने तुम्हें बहका दिया और तुम गलती यहां खा गए कि तुम शब्दों से चिपट गए, शब्दों से चिपट गए या आकृतियों से चिपट गए। मैं अगर मूर्ति पूजा का निषेध करता हूं तो उसका सबसे बड़ा कारण यह है।
मूर्ति पूजा परमात्मा तक पहुँचने का एक ढंग है, लेकिन मैं इसका स्ट्रिक्ट विरोध करता हूँ। क्यों? क्योंकि एक खतरा बहुत बड़ा है इसमें कि आप मूर्ति को ही उसका स्वरूप समझ के पूजना शुरू कर देते हैं। बस यही खतरा है। तो मैं रोज बोलता हूँ, किसने दुर्गा को उसका रूप समझ लिया, किसने काली को समझ लिया, किसने हनुमान को समझ लिया, किसने शंकर को समझ लिया, किसने नारद को समझ लिया, विष्णु को समझ लिया, ब्रह्मा। आपके तो कितने करोड़ों देवी देवता हैं। बस यही खतरा है, आप आकृतियों से चिपट जाते हो, फिर बहस करते हो परमात्मा साकार है कि निराकार है, और अपना कीमती वक्त इसी बहस में गुजार देते हो, परमात्मा साकार है या परमात्मा निराकार है। बहुत से पागलों को आप पंडाल में बैठे हुए शास्त्रार्थ करते हुए देखोगे, वह साकार है या निराकार है, वह निर्गुण है या सगुण है। मैं कहता हूं तुम बहस क्यों करते हो? Why you are wasting your time? समय क्यों बर्बाद करते हो? वहाँ पहुँच के देख ही लो कि वो है कौन। मैं आपसे पूछता हूं कि प्रसन्नता का कोई आकार होता है? बताइए। जो लोग परमात्मा साकार है कि निराकार है इसके ऊपर बहस करते हैं, और मेरे पास रोज कमेंट और फोन आ जाते हैं और मैं रोज पढ़ता हूं तो मैं हंसता हूं। क्या करूं, कहाँ तक गिराऊंगा? जाने का वक्त आ गया है, कहाँ तक गिराऊंगा? मैंने तो लोहार का घन भी प्रयोग करना शुरू कर दिया, सुनार की चोटें तो मैं शुरू से ही नहीं बरतता, लोहार के घन भी मैंने मारने शुरू कर दिए, लेकिन आपकी जमी हुई पपड़ियाँ हिमालय पत्थर बन गई हैं। मैं करूं क्या, कैसे उखाड़ूं आपकी ये अंध मान्यता है। जरा बताना, खुशी साकार है या निराकार? खुशी, आनंद, मस्ती, स्वाद आकार है कि निराकार है? बताओ। आप कहते हो मैं बहुत खुश हूं, मैं कहता हूं बताओ वो खुशी को निकाल के दिखाओ कहाँ है, तो आप उसे दिखा पाओ? नहीं दिखा पाओ, क्योंकि खुशी का कोई प्रारूप होता ही नहीं। खुशी साकार नहीं होती, खुशी मात्र एक अनुभव है जिसमें आप नाचते हो, जिसमें आप मस्त होते हो, जिसमें आपकी कदम ताल सधती है, जिसमें भीतर का संगीत ऐसे प्राणों से बजता है, ऐसी हारमोनी होती है भीतर कि आप उसमें मगन हो जाते हो। मीरा खो जाती है, नानक मस्त हो जाते हैं, खुमार में कबीर सुरती के अंदर मगन हो जाते हैं। सबूरी और सुरती में मगन हुआ कबीर गाता है, उस गाने का कोई स्ट्रक्चर होता है? उस गाने का कोई स्ट्रक्चर होता है? कोई आकार होता है गाने का? नहीं। तो परमात्मा परम खुशी है। और मूर्ख रोज बहस करते हैं कि परमात्मा साकार है कि परमात्मा निराकार है। सच पूछो तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं, साकार से ज्यादा ऐसी चीजें हैं निराकार, जिनका कोई आकार नहीं होता और जो तुम महसूस करते हो। बना दर्द को दिखाओ निकाल के, कहाँ होता है दर्द? दर्द होता तो है ना, पेट में दर्द हो गया, सिर में दर्द हो गया, हाथ पांव में दर्द हो गया, लेकिन तुम डॉक्टर से कहते हो, डॉक्टर समझता है बात को, लेकिन डॉक्टर अगर बहस करना शुरू कर दे कि दर्द होता ही नहीं और दर्द साकार होता है तो निकाल के दिखाओ दर्द कहाँ है, बस फिर वो डॉक्टर है ही नहीं।
तुम ऐसा ही बहस करते हो। वह सगुण है या वह निर्गुण है, तुम इन व्यर्थ की बातों पे वक्त खराब कर देते हो, शक्ति खराब कर देते हो। वही शक्ति तुम्हें तुम्हारा अपना दिखा सकती थी, आपा। वास्तव में तुम कौन हो, जिसको जानने के बाद सभी मुकाम के, सभी बहस के मरहले खत्म हो जाते हैं। भला देखने के बाद कभी किसी ने बहस की है कि ताजमहल है कि नहीं, और ताजमहल काले रंग का है कि सफेद रंग का है? कभी बहस की है? नहीं की ना। क्यों? क्योंकि उन्होंने देख लिया। ये बहस वही लोग करते हैं, दो अज्ञानियों में बहस होती है, दो ज्ञानियों में कभी बहस क्या चर्चा भी नहीं होती। सही पूछो तो वो भी जानता है, वो भी जानता है, दोनों ने ताजमहल देख लिया, वो चर्चा भी नहीं करेंगे, कहेंगे छोड़ो, तुम भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, क्या चर्चा भी क्या करनी है। लेकिन ज्ञानी और अज्ञानी के भीतर सिर्फ एक प्रवाह होता है ज्ञान का। ज्ञानी ज्ञान बांटता है, अज्ञानी और सच्चा अज्ञानी ज्ञान को ग्रहण करता है। यही गुरु शिष्य की परंपरा है। यह तूफान उठेगा, लाजमी है, अनिवार्य है, क्योंकि आपके भीतर बहुत कुछ इकट्ठा हुआ है, सभी के भीतर बहुत कुछ इकट्ठा हुआ है। और जिस घड़ी ये सारा इकट्ठा हुआ कचरा, कूड़ा, मलबा विखंडित हो गया, निष्कासित हो गया, बाहर वातावरण में बिखर गया, उस वक्त आप पाओगे आप एक दर्पण हो। तुम्हारे सभी झगड़े, झंझट, उत्पात जिस चीज से पैदा होते हैं वह चीज है ये धूल। अगर ये धूल ना हो तो झगड़े ना पैदा होंगे, फसाद ना पैदा होंगे, क्लेश ना पैदा होंगे। मूल कारण को समझ लो। मुझे रोज प्रश्न आते हैं, घर में बड़ा क्लेश रहता है। मैं कहता हूं स्वाभाविक है, सभी के मन भरे पड़े और भरा हुआ मन नाको नाक भरे हुए हैं सब।
ये झगड़ा तुम्हें पता नहीं है क्या, ये कैथार्सिस है तुम्हारा। तुम जाने अनजाने कैथार्सिस कर रहे हो, तुम्हें पता ही नहीं चलता कब क्रोध आ गया, और क्रोध में तुम गुत्थम गुत्था हो गए, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, लाठियां चल जाती हैं, गोलियां चल जाती हैं। और जब वो सारा कैथार्सिस हो जाता है तो तुम बैठ के पछताते हो। जो धूल उठा था वो बाहर निकल गया, सब चला, लाठियां चली, गोलियां चली, हिंसा हुई, शब्दावली का, भद्दी शब्दावली का प्रयोग हुआ, लेकिन बाद में तुम पछताते हो, कहने की जरूरत तो नहीं थी, इतनी तो बात भी नहीं थी जितनी हमने बढ़ा ली। तुम भी भरे हुए हो, दूसरा भी भरा हुआ है, यह है सारा विश्व नाको नाक भरे हुए लोगों का विश्व है। यह एक चलता फिरता खुला पागलखाना है। बस जिसके भीतर से नाकों में से चलते चलते यह गुबार निकलना शुरू हो जाता है, उसे तुम पागलखाने के भीतर भर्ती कर देते हो, अन्यथा पागल सभी हैं। और पागल मैं किसे कहता हूं? जो इस पपड़ी से पूरे का पूरा भरा हुआ है, जिसका अचेतन मन भर गया, अवचेतन मन भर गया और ओवरफ्लो होकर कहाँ आ गया? चेतन तक आ गया। अचेतन भी भर गया, अवचेतन भी भर गया और ओवरफ्लो होकर चेतन तक आ गया। अब जो चेतन में आ गया, आपने देखा बहुत से व्यक्ति तो बस आप थोड़ा सा उनको छेड़ दो, शुरू हो जाएंगे, भरे पड़े, जैसे कोई फोड़ा फूटने को तैयार और थोड़ा सा कांटा चुभ जाए तो मवाद भरी हुई मवाद की पिचकारी छूटेगी, क्योंकि वो फोड़ा तैयार था फूटने को। ऐसे ही सब अपने अपने फोड़े लिए फिरते हैं संसार में, बस थोड़ी सी सूल चुभी और मवाद की पिचकारी बाहर निकली। मुझे रोज कमेंट आ जाते हैं, मां बहनों की गालियां निकाली जाती हैं।
तुमसे मैं यही कहता हूं, बुद्ध को रोज गालियां पड़ती हैं, बुद्ध के ऊपर लोग थूक जाते, बुरा व्यवहार करते, पानी डाल देते गंदा। बुद्ध कुछ नहीं कहते, बुद्ध जानते हैं। और ऐसे ही लोग समझदार होते हैं जिनका अंतस खाली हो गया। और उस अंतस खाली करने की फिराक में मैंने आपको क्रिया योग की साधना दी है। बचपन से ही धूल को उड़ाते जाओ, थोड़ी थोड़ी धूल जमती है बचपन में, क्रिया योग करना शुरू कर दो। जितनी धूल बनी उड़ गई, जितनी धूल बनी उड़ गई, फिर थोड़ा थोड़ा बढ़ाते रहो ताकि ये धूल धूल ही रह जाए, पपड़ी ना बने। और पपड़ी का पहाड़ तो बिल्कुल ना बने। आज तो ये पपड़ियां जम के सुमेरु पर्वत की भांति हो गई, हिमालय पर्वत की भांति हो गई। अब क्या करें गुरु, क्या करें? यहां तो छोटी हथौड़ी काम नहीं करेगी, यहां तो बड़े घण चलेंगे, और घण भी नहीं, आज तो बड़े आरे चलाने पड़ेंगे। हिमालय पर्वत को चीरना आसान होता है क्या? वो ही मुझे करना पड़ रहा है। और मैं जब घण मारता हूं तो चीखते हैं लोग, आह ये क्या किया बाबा, बड़ा मारो भाई, कराह जाते हैं लोग। और कुछ जो थोड़े से असहिष्णु हैं वो उल्टा गालियां निकालते हैं मुझे, मुझे पता है निकालेंगे, दर्द होगा, सब सहना पड़ेगा। लेकिन गुरु बड़ा सहिष्णु होता है, गुरु समझता है ये अकस्मात नहीं हुआ, अकारण नहीं हुआ। मैंने हथौड़ा चलाया तो आह निकली। वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता, हम आह भी भरते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। हमारा चलाया हुआ गण हथौड़ा, बड़ी आह भरते हो आप, अरे मार दियो भाई।
और तुम सोचते हो क्या हम इसलिए यहाँ आए थे, क्या बाबा के यही कुछ सुनने के लिए हम आए थे? सुन लोगे तो भाग्यशाली होगे। कोई भाग्यशाली लोग ही इन गणों की टंकार को सुन पाएगा और सह पाएगा। उसके भीतर का अचेतन धीरे धीरे खाली होता जाएगा। वक्त लगेगा हर चीज में, धीरज मत खोना, धीरज मत खोना और इंतजार करना। एक दिन आएगा जब क्यामत होगी। किसकी? तुम्हारे अहंकार की, तुम्हारे इल्यूजन की, और वह आएगा। वह परम प्यारा आएगा, वह आनंद का स्वरूप आएगा, वह परम खुशी तुम्हें भी नसीब होगी, अखंड परम खुशी। छोटी छोटी खुशियां तो तुम रोज ले लेते हो, इधर से उधर से उधर से उधर से, छोटी छोटी खुशियां संसार में हैं, मिलती भी हैं, उन्हीं से तुम काम चला लेते हो। बस यही तुम्हारी पूंजी है, यही तुम्हारे आनंद के जीने का साधन है। लेकिन बड़ी बड़ी आनंद की राशि तो फकीरों के भाग्य में होती है, वह तो कोई डायोजनीज ही ले पाता है। सिकंदरों के भाग्य में यह कहाँ होती, राजाओं के भाग्य में यह कहाँ होती है। राजा तो तड़पते हैं, राजा तो राजनीति के जाल बसाते रहते हैं। उन्हें भ्रम है कि मैं सबसे ऊंचा बन जाऊंगा, सबसे ऊंची गद्दी पे बैठ जाऊंगा तो मैं सुखी हो जाऊंगा। बस ये भ्रम है। लेकिन जब हम उसको सबसे ऊंची गद्दी पे बैठा देते हैं, जनता उसको सबसे ऊंची गद्दी पे बैठा देती है, तो वह छटपटाता है। क्यों छटपटाता है? वह समझता था कि मैं इस गद्दी पे बैठूंगा तो बड़ा सुख मिलेगा, लेकिन मिलता नहीं। कभी गद्दियों में सुख मिला है?
गद्दियों में सुख है नहीं, पदार्थों में सुख है नहीं, सुख का स्रोत तुम्हारे भीतर है। और वहाँ तक पहुँचने का सबसे पहला उपाय है क्रिया योग। क्रिया योग करो, झाड़ू की भांति धीरे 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 यह तुम्हारी इस धूल को चेतन में लेके आएगा और तुम्हें डराएगा। तुम कहोगे अरे इतनी धूल है, दिखना बंद हो गया, श्वास नहीं आता। डरना मत, ये तुम्हारा ही कूड़ा साफ हो रहा है और तुम पाओगे तुम हल्के हो गए। कभी भय आएगा, तुम कंपोगे, सूखे पत्ते की तरह कंपोगे। कभी नफरत आएगी, घृणा आएगी भीतर से, यह सब दबाई हुई है। जो आता है चेतन में अचेतन से, वह तुमने कभी दबा लिया था, बस इस बात को समझ लेना। वह कुछ भी है चाहे, और वह बाहर आएगा, किसी भी रूप में आए। तो तुमने क्या करना है उस वक्त क्रिया योग के बाद, इसलिए मैंने कहा तुम ध्यान में बैठ जाना, नींद आए तो सो जाना, फिर नींद में निकल जाएगा वो। अगर क्रिया योग करने के बाद आपको नींद आती है तो आप सो जाना, फिर वह नींद में निष्कासित हो जाएगा जो धूल उठी थी। और अगर नींद नहीं आती है तो आप ध्यान में बैठ जाना, फिर ध्यान में निकल जाने देना। तो ये तो लगेगा अरे जो तूफान कहाँ से आ गया विचारों का, और इतने विचार और इतनी तरह के विचार, और टिकता ही नहीं एक पल के लिए भी। इसे ही तो मन कहते हैं, जो कहीं टिके ना, जो पल पल पलक पलक मन और पल पल अपना रंग बदलता है, वही मन है। लेकिन तुमने क्या करना है उस अवस्था में, ये समझ लो। तुमने कुछ नहीं करना है, you are to do nothing at that time. फिर क्या करना है? बस करना ही नहीं है, वही तो मैं कहता हूँ। तुमने कुछ नहीं करना है, जो होता है होने देना है। यह गर्दो गुबार जो आया, यह उड़ेगा धूल, आकाश में उड़ जाएगा, वातावरण में बिखर जाएगा। बस तुम सहयोग करना है इसमें। और सहयोग कैसे करोगे?
इसके बीच में इंटरफेरेंस ना करके, वही तुम्हारा सहयोग है, तुम इतनी कृपा कर देना, तुम कोई इंटरफेरेंस मत करना। यह बाहर निकलने के लिए आई है, इसको निकल जाने देना बिना रोक टोक के, कोई छानबीन ना करना, कोई पहरेदारी ना बैठाना, कोई चेकिंग फेकिंग मत करना, ये क्या आया है, क्यों आया है, नहीं, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं, बाहर निकलने के लिए आया है, तुम्हारा दबाया हुआ था, इसको निकल जाने दो, तुम हल्के हो जाओगे। तुमने देखा झगड़ा करने के बाद तुम शांत हो जाते हो। जब भी कभी तुम झगड़ा करते हो उसके बाद जब थोड़े से शांत होते हो, बैठ जाते हो, तो पछताते हो, अरे ये इतनी बात तो कोई नहीं थी, इतनी कोई बात तो नहीं थी जो हमने बात का बतंगड़ बना लिया। भाई बात का बतंगड़ नहीं बनाया, यह बात का बतंगड़ बनना ही था, दोनों भरे पड़े थे, इसमें किसी का कसूर नहीं, कसूर है उस कचरे का जो दोनों ने दबा लिया। और अब वो बाहर निकलेगा, शनै शनै बाहर निकलेगा, क्योंकि तुम नाको नाक भर गए हो और तुम्हारे वश में रहा नहीं, तुम बिल्कुल टैंकी फुल है इस गर्दो गुबार से, अब तुम इसे रोक नहीं सकते, तुम्हारे बलबूते से बाहर की बात है। एक छोटा सा प्रश्न मैं यहां और साफ कर दूं, जो कि हजारों व्यक्तियों का प्रश्न है, मेरे पास बहुत बार आ चुका है, लेकिन आज मैं उसे क्लियर कर रहा हूं। वो कहते हैं बाबा ये जो बाहर निष्कासित होता है गर्दा, इसको बस देखते रहना है? नहीं, ये समझ लो, थोड़ी सी बारीक बात है। जब मैं कहता हूं तुम्हें, तुमने कुछ नहीं करना है, you are not to interfere, तुमने साक्षी भी नहीं बनना है, तुमने देखना भी नहीं है इस गर्दो गुबार की तरफ, तो फिर तुम कहोगे बाबा हमें पता क्या लगेगा क्या निकल गया? पता लगेगा कैसे? क्योंकि तुम स्वभाव से साक्षी हो, तुम स्वभाव से दृष्टा हो, तुम्हें दृष्टा भी बनना नहीं है, तुमने साक्षी भी बनना नहीं है, तुम स्वभाव से ही साक्षी हो।
अगर स्वभाव से साक्षी हो तभी तो रात में जब आप सोए होते हो और सुबह तुम्हें स्वप्न आता है तो तुम स्वप्न को देख पाते हो ना। तुम्हारे मनस पटल पर जो स्वप्न चलता है, अच्छा या बुरा, उसको देख पाते हो ना। क्यों देख पाते हो? क्या तुम तब साक्षी बनने की चेष्टा करते हो? नहीं करते। स्वप्न को देखते वक्त क्या तुम कोई साधना कर रहे होते हो साक्षी बनने की? नहीं। तो वह स्वप्न दिखाई कैसे पड़ता है? सिर्फ इसलिए कि तुम स्वभाव से साक्षी हो। सारी रात तुम मजे से सोए रहे या गड़बड़ी में सोए रहे, लेकिन तुम्हारा साक्षी जो तुम हो वह सारी रात तुम्हें निहारता रहा। दिया जले अगम का बिन बाती बिनते, सारी रात निहारता रहा कि आज तो नींद बहुत बढ़िया आई, आज तो नींद उथली उथली सी आई, बीच बीच में नींद आ गई, बढ़िया नींद आ गई, बीच बीच में जागृति हो गई, और सुबह स्वप्न आया और स्वप्न ये आया। ये सारी रात का आपकी नींद का अवलोकन और फिर सुबह का स्वप्न का अवलोकन किस तत्व ने किया? तुम तो सोए हुए थे, तुम कोई साधनारत नहीं थे। यह कौन से तत्व ने किया? ये तुमने ही किया। वो ही तत्व जिसने स्वप्न देखा, वो ही तत्व जिसने सारी रात की उथली उथली या सुंदर नींद देखी, वो तत्व तुम हो। वो जागते हुए तत्व तुम हो। तुम स्वभाव से ही दृष्टा हो, तुम्हें दृष्टा अलग से बनने की जरूरत नहीं है। यही तुम मार खा जाते हो। तुम दो दृष्टा बना लेते हो, एक तो तुम वास्तव में हो जो असली है, उसको तो तुम कभी खोते ही नहीं, और एक जो तुम खुद बना लेते हो वह नकली है। तो देखना भी नहीं है इस उड़ते हुए धुएं को, तुमने साक्षी बनकर देखना भी नहीं है, क्योंकि जैसे ही साक्षी बने तो तुम्हारे बने हुए साक्षी को भी एक स्वाभाविक साक्षी देख रहा है।
तुम हर वक्त साक्षी हो और तुम साक्षित्व से कभी घटे नहीं, तुम जरा भी डगमगाए नहीं, वस्तु ठोर की ठोर। दादू कहते हैं तुम अपने स्वभाव से, साक्षित्व से कभी इधर उधर नहीं हुए, पल भर के लिए, क्षण भर के लिए, पलक झपकने के वक्त, इतने वक्त के लिए भी तुम कभी अपने साक्षित्व से च्युत नहीं हुए। तुम सदा साक्षी हो। इसलिए साक्षी बनने की भी चेष्टा मत करना। यह जो गर्दो गुबार बाहर निकल रहा है उसको देखने की कोशिश मत करना। तुम्हारा साक्षी भीतर का तुम इसे देख ही लोगे कि क्या कुछ खुद दिख जाएगा, जैसे सुबह का स्वप्न दिख गया। तो मैं कहता हूं चेष्टाहीन हो जाओ। जब मैं कहता हूं चेष्टाहीन हो जाओ तो इसका मतलब ये है कि ये जो गर्दो गुबार उठे, बाहर निकले, बस तुम सिर्फ कुछ मत करो, चेष्टाहीन, कोई परिश्रम नहीं, परिश्रमहीन, वही अवस्था है साक्षी। और वो साक्षी तुम हो। ईश्वर द्वारा रचित साक्षी वो हो तुम, जो तुम्हारा स्वरूप है। ये क्रिया योग की सारी प्रोसेस मैंने समझाई। धीरे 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 अचेतन से उठी हुई धूल क्रिया योग से साफ होगी, चेतन में आएगी और तुमने कोई कूड़ा कबाड़ा नहीं करना, कोई बहस नहीं करना कि ये क्यों आ गया, ये क्यों आ गया, ये क्यों आ गया, कुछ भी आए, ये कूड़ा है भीतर का, इसका कोई मूल्य नहीं है, ये मूल्यहीन है, यह कचरा है, यह जलाने योग्य है और इसको जल जाने दो, यह निकलने के लिए आया है तो इसको निकल जाने दो, इसको रोको मत, इसको देखने की चेष्टा भी मत करो, दिख तो खुद ही जाएगा ये। जब तुम साक्षी होते हो तो तुम्हें सब दिखता है, जैसे रात का स्वप्न दिख गया, तुमने स्वप्न देखने की चेष्टा कभी नहीं की। तो प्रकृति से चीजों को समझने का सबक सीखो। प्रकृति तुम्हें बहुत कुछ सिखा सकती है।
इसको जाने दो, ये तुम्हारे भीतर का कूड़ा है और तुमने जन्मों जन्मों से ये इकट्ठा कर लिया। अब मुक्त हो जाओ। ये कोई बेड़ियां नहीं हैं, जंजीरें नहीं हैं, ये तुम्हारे ही पुण्य पाप हैं। पुण्य भी बांधते हैं तुम्हें, ये भी भीतर इकट्ठे हैं। अगर तुमने कभी किसी को दान दे दिया, वो भी भीतर ही, भीतर स्टोर है, वो वो भी निकलेगा, उसको निकल जाने देना। और अगर तुमने किसी के डाका मार लिया, छीन लिया, वो भी भीतर स्टोर है, उसको भी निकल जाने देना। सब चीजें भीतर स्टोर हैं, उनको सहजता से निकल जाने देना। बस तुम खाली होने का कवायद करना। खाली होने की कवायद ये है, क्रिया योग करो, जितना क्रिया योग कर सकते हो उतना करो, आराम से। दिन में काम धाम भी करने होते हैं। क्रिया योग करने के बाद नींद आए सो जाओ, नहीं नींद आए तो ध्यान में बैठ जाओ। फिर सारा दिन अपनी जो भी आपकी जीव का उपार्जन के ढंग हैं, कोई पढ़ाई कर रहा है, बच्चा स्टूडेंट है, कोई कारोबार कर रहा है, कोई ऑफिस में, कोई दुकान पे, सब अपना काम धाम करो। सांझ हुए फिर घर लौट जाओ। फिर अगर क्रिया योग करना है तो करो, फ्रेश हो जाओगे। नहीं करना है तो आराम करो, फिर सिर्फ ध्यान में भी बैठ सकते हो। जैसे तुम्हारी तबीयत तुम्हें इजाजत दे वैसा कर सकते हो। और बराबर वीडियोस को सुनते रहो। क्या होगा, video तुम्हें इंस्पायर करेगी। इंस्पिरेशन चाहिए तुम्हें। मन बड़ा भुलक्कड़ है, मन बार बार भूल जाता है, और video तुम्हें याद कराएगी, मेरी आवाज तुम्हें सुनाएगी, भीतर सुनाएगी कि जागो, ये करो, ध्यान में बैठो, ये तुम्हें इंस्पायर करेगी। ये रोज सुनते रहो, क्योंकि तुम भूल भूल जाते हो। सुबह सुन के गए थे, सांझ तक तुम भूल जाते हो मैं क्या बोल रहा था। तो बार बार रोज सुनो। इसलिए मैं करीब चार वर्षों से रोज video डालता हूं बिना नागा।
कि आप बराबर इंस्पायर होते रहो। अगर आपको कोई अच्छी लगती है video जिससे आपको आपके जीवन में कुछ बदलाव दिखा और पॉजिटिव बदलाव दिखा कि इससे मैं सुखी हुआ, आनंदित हुआ, तो वो अपने प्रिय प्रिय प्यारों को बांट दो कि इसे आप भी सुनो। उनके भी नसीब में होगा तो वो भी सुन लेंगे, अगर नहीं होगा तो नेग्लेक्ट कर देंगे, डिलीट कर देंगे, वो उनकी मर्जी है। लेकिन अगर आप किसी video से बदले, आनंदित हुए, आपको पता नहीं, video पूरी सुना करो। अगर आप 10 मिनट की video सुनते हो, 20 मिनट की video सुनते हो, तो उनके भीतर आप, आपके भीतर उतनी ही देर का रस इकट्ठा होता है। ये तुम्हें पता ही नहीं इस बात का। मेरी आवाज के भीतर का रस जब आप सुनते हो, आपके कानों के जरिए आपके भीतर इकट्ठा होता है। वह शहद, वह रस, रसो वैसा, वह आपके भीतर इकट्ठा होता है। 10 मिनट का सुनोगे तो उतना ही रस इकट्ठा होगा, पूरी video को आखिर तक सुनोगे तो उतना ही रस इकट्ठा होगा। तो देर तक सुना करो इसे। बहुत से लोग तो बस अपना काम धाम किया और video सुनने लग जाते हैं, उतना ही रस उनके भीतर इकट्ठा होता है। यह video में रस है, यह एक एक शब्द उस रस के सागर से टकरा के आता है और अपने संग उस रस को ले आता है। जैसे हवाएं फूलों के सानिध्य में आकर सुगंध को साथ ले जाती हैं, वैसे ही मेरी आवाज उस परम से टकरा के जो आई, वो रस अपने साथ ले आई। उस रस को सुनो, पूरी video को सुनो, आप पाओगे आपके भीतर रस ज्यादा इकट्ठा होना शुरू होगा। जल्दबाजी मत करो, मैं कहता हूं आराम से सुन लिया करो। अगर सुबह वक्त कम है तो सांझ सोते वक्त सुन लो, video लंबी है आधी सुबह सुन लो, आधी रात बिस्तर पर बैठ के सुन लो। लेकिन जितनी सुनोगे उतना रस पियोगे, आप ये समझ लेना। ये रसधार है।
जितनी सुनोगे उतना ही रस पियोगे, उतना ही रस इकट्ठा होगा। तो ये दोहरी प्रोसेस हो गई, भीतर से कूड़ा निकाल देना और बाहर से रस इकट्ठा करना, ये डबल प्रोसेस हो गया। भीतर का कूड़ा बाहर फेंक दिया क्रिया योग के द्वारा और भीतर रस इकट्ठा कर लिया video को सुनकर। इस आवाज की छनकाहट रस को समेटे हुए, ये रस में ओत प्रोत होके आती है। ये शब्द ऐसे ही नहीं आते, ये भाषण नहीं है। प्रवचन और भाषण में इतना ही फर्क है। भाषण भीतर के रस से ओत प्रोत होके नहीं आता, बस बाहर बाहर से आता है। लेकिन प्रवचन प्र परा से आता है, परा के रस से सरोवर लिप्त हुआ, लिपटा लिपटा, भीगा भीगा आता है। उसको सुनना और आपको पता नहीं, आपको पता भी ना चलेगा, सुनते सुनते ही आप आनंदित होना शुरू हो जाओगे। तो बाबा नानक ने कहा, सुनिए दुख पाप का नाश। किसको सुनना था? बस इन रस से लिपटे हुए शब्दों को सुनना था, जिसे हम सत्संग कहते हैं, जो सत्य को संग लेकर आते हैं वचन, सत्य से ओत प्रोत वाणी, उस रसधार से लिप्त, लिबड़ी हुई, गीली हुई, भीगी हुई ये जो वाणी आती है, शब्द आते हैं, इसको सुनने से दुख और पाप का नाश हो जाता है। तुम्हें पता भी नहीं चलता। जितना सुनोगे उतना ही रस आपके भीतर इकट्ठा होगा। वो रस ही परमात्मा है। इसको सुनते जाओ और क्रिया योग करते जाओ। यह सार तत्व मैंने आपको बहुत बार समझाया है, इसको लगातार करते रहो। एक दिन आएगा जब आपका सरफेस, महात्मा गांधी ने एक शब्द कहा है, Confession of errors is like a broom that sweeps away dirt and makes the surface cleaner than before. आपका फर्श पहले से भी ज्यादा साफ हो जाएगा, आपका दर्पण बिल्कुल साफ हो जाएगा, और बिल्कुल साफ हुआ दर्पण आपको आपका मुखड़ा दिखा देगा।
आप अपने आप के स्वयं को देख पाओगे। यही है तरीका सारा। टोटल प्रोसेसिंग मैंने आपको आज बतला दी। धन्यवाद।